Students, एक बार फिर से आपका एक और नई वीडियो में बहुत बहुत स्वागत है। तो आज के इस वीडियो में हम प्रैक्टिस करेंगे do as directed की। तो वीडियो के स्टार्टिंग से लेकर एंड तक जरूर देखिएगा, क्योंकि जो do as directed आज हम इस वीडियो में समझने वाले हैं ये काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। अब देखिए स्टूडेंट्स, आज हम सिर्फ सेंटेंस को निगेटिव बनाना और उसको इंटेरोगेटिव बनाना सीखेंगे, यानी कि सेंटेंस को निगेटिव में चेंज करना और उसको इंटेरोगेटिव में चेंज करना सीखेंगे, जो हमारे do as directed में पूछे जाते हैं। और जो क्वेश्चंस आज मैं आपको एक्सप्लेन कराने जा रहा हूँ, इस तरह से ही क्वेश्चंस एग्जाम्स में पूछे जाते हैं। ये क्वेश्चंस आ चुके हैं और अभी भी आने के चांसेस इनके बहुत ज़्यादा हैं। चलिए वन बाय वन इनको समझते हैं। तो देखिए हमारा फर्स्ट क्वेश्चन है, he does his homework daily, change into negative. अब हमें इसको नेगेटिव में चेंज करना है। नेगेटिव में चेंज करना है यानी कि हमें कहीं ना कहीं नॉट का यूज़ करना है, क्योंकि नेगेटिव बनाने के लिए हमें नॉट का यूज़ करना है। लेकिन अब सवाल ये क्रिएट होता है कि नॉट हमें कहाँ पर पुट करना है। चलिए इसको समझते हैं। सबसे पहले आप सेंटेंस को पहचानिए कि ये कौन से टेंस का सेंटेंस है, उसके बाद ही हम उसे नेगेटिव में बदलेंगे। तो देखिए यहाँ पे ही लिखा है और डज लिखा है। डज का यूज़ किया जाता है प्रेजेंट इंडेफिनेट में, लेकिन एक कन्फ्यूज़न और होता है कि भाई डज यहाँ पर हेल्पिंग वर्ब है या फिर डज आपकी मेन वर्ब है। और मोस्टली स्टूडेंट्स इस बात को लेकर बहुत ज़्यादा कंफ्यूज होते हैं इस तरह के सेंटेंस में कि अब ये डज हेल्पिंग वर्ब है या फिर मेन वर्ब है। चलिए आज मैं आपका डाउट क्लियर कर देता हूँ। बच्चों इस डज को समझने से पहले सबसे पहले आपको डू को समझना होगा। देखिए डू, डू का मतलब होता है करना। डू का मतलब क्या होता है? करना। ये डू जो है ये एक मेन वर्ब भी है और हेल्पिंग वर्ब भी है, और इस डू में अगर एस लग जाता है तो ये बन जाता है डज। क्या बन जाता है? डज। और ये डज भी एक मेन वर्ब भी है और हेल्पिंग वर्ब भी है। लेकिन अब यहाँ पर ये जो डज है ये मेन वर्ब है कि हेल्पिंग वर्ब है, ये हमें समझना है, ठीक है। ये तो क्लियर है कि डू एक मेन वर्ब भी है जिसका मतलब होता है करना, जिसकी सेकंड फॉर्म होती है डिड, थर्ड फॉर्म होती है डन, डू डिड डन. इसी तरह से इसमें ई एस लग जाता है तो ये डज बन जाता है। जैसे कि गो है, गो एक मेन वर्ब है, इसमें ई एस लगा देंगे तो ये गोज बन जाता है, ऐसे ही डू डज बन जाता है। अब लेकिन यहाँ पहचानते हैं कि यहाँ हेल्पिंग वर्ब है कि मेन वर्ब है। देखो सब्जेक्ट ही है, ही के बाद डज आया है और फिर लिखा हुआ है हिज होमवर्क। अब ये सेंटेंस हमारा प्रेजेंट इंडेफिनिट का है, नेगेटिव तो नहीं है। तो ये जो डज है यहाँ पर मेन वर्ब का काम कर रही है। किसका काम कर रही है? मेन वर्ब का, क्योंकि डज का मतलब निकला है करना। जैसे कि he does his homework daily, वह अपना गृह कार्य डेली करता है। तो डज का मतलब क्या निकल रहा है? करना निकल रहा है। तो यहाँ पर ये जो डज देख रहा है आपको, ये मेन वर्ब है और ये प्रेजेंट इंडेफिनिट का हमारा सेंटेंस है। अब हमें इसको बनाना है नेगेटिव। अब देखो नेगेटिव बनाने के लिए जो मैंने आपको बताया था कि नॉट लगाते हैं, लेकिन नॉट किसके बाद लगाते हैं बच्चों? नॉट ऑलवेज हम लगाते हैं हेल्पिंग वर्ब के बाद। किसके बाद लगाते हैं? हेल्पिंग वर्ब के बाद ही नॉट लगाया जाता है, तब जाके सेंटेंस को नेगेटिव में चेंज करते हैं, ठीक है। अब हेल्पिंग वर्ब कौन सी लगेगी? प्रेजेंट इंडेफिनिट है तो हेल्पिंग वर्ब या तो डू लगेगी या फिर आपकी डज लगेगी, ठीक है, या तो डू लगेगी या डज लगेगी। भाई सब्जेक्ट सिंगुलर होगा तो हमारी डज लगेगी और प्लूरल होगा तो हेल्पिंग वर्ब डू लगेगी। अब समझते हैं इसके आंसर को कैसे बनेगा। देखो स्टार्टिंग में हमें चाहिए सब्जेक्ट, तो हम यहाँ पे लिखेंगे ही, ही, ठीक है। इसके बाद हमें चाहिए हेल्पिंग वर्ब, तो हम हेल्पिंग वर्ब लिखेंगे डज, ही डज। अब ये जो डज है ना, ये हेल्पिंग वर्ब है, ये ऊपर से जो देखने को मिल रही है वो तो मेन वर्ब है, ही डज। नेगेटिव बनाना है हमें तो यहाँ पे हम यूज़ करेंगे सिंपली नॉट का, ही डज नॉट। अब हमें चाहिए वर्ब की फर्स्ट फॉर्म। अब ये जो डज है इसमें से ई एस हटा देंगे तो इसके हम पहली फॉर्म यानी कि इसका जो एक्चुअल फॉर्म है डू, उसको राइट करेंगे ई एस को हटाने के बाद, ही डज नॉट डू, ठीक है। इतना समझ आया? ये डज हमने यहाँ पे हेल्पिंग वर्ब लिखी, नेगेटिव बनाया जा रहा है इसलिए नॉट लगाया, लेकिन अब यहाँ पे हमें डू लिखना होगा। और स्टूडेंट्स 99% यही मिस्टेक करते हैं, वो इस डू को नहीं लिख पाते हैं और बिना डू को लिखे सेंटेंस को बना देते हैं जो कि इनकम्प्लीट होता है और रॉन्ग होता है। आप ऐसी गलती बिल्कुल भी मत करना, ठीक है। ही डज नॉट डू, अब इसके बाद जो भी सेंटेंस का पार्ट है उसको आप राइट कर दीजिए हिज होमवर्क डेली। तो यहाँ पे सिंपली हम यहाँ पे राइट करते हैं हिज और होमवर्क, तो हिज होमवर्क यहाँ पे राइट कर लीजिए डेली, ठीक है। He does not do his homework daily, वह अपना गृह कार्य डेली नहीं करता है। ये बन गया नेगेटिव, ठीक है। एक बार फिर आपसे बता रहा हूँ कि इस डू को ज़रूर लिखिएगा, स्टूडेंट यही मिस्टेक करते हैं, इस डू को नहीं लिखते, वो क्या बनाते हैं पता है, he does not his homework daily, बस रॉन्ग होता है सेंटेंस। ये सही है, 100% करेक्ट है और ये एग्जाम में आ चुका है। आप परीक्षा अध्ययन उठा के देख लीजिए, लास्ट 10 ईयर के आप एग्जाम क्वेश्चन पेपर उठा के देख लीजिए, चाहे 10th का हो चाहे 12th का हो, 9th 11th का भी हो सकता है, तो उसमें ये सेंटेंस आ चुका है, पूछा जा चुका है, ठीक है। चलो अब आगे बढ़ते हैं। इसी तरह से हमारा वन मोर एग्जाम्पल है, शी टीचर्स इंग्लिश। इसमें क्या करना है हमें, change into interrogative. हमें अब इसको इंटेरोगेटिव में चेंज करना है। अब देखो इंटेरोगेटिव में चेंज करना है तो बिल्कुल एक बात याद रखिए कि उसकी स्टार्टिंग आपको हेल्पिंग वर्ब से करना होगी। किससे? हेल्पिंग वर्ब से। सवाल हमें बनाना है तो हमें हेल्पिंग वर्ब से स्टार्टिंग करना होगी, लेकिन हेल्पिंग वर्ब कौन सी आएगी ये पता चलेगा टेंस को पहचानने से, ठीक है। देखिए शी टीचर्स इंग्लिश लिखा हुआ है, ई एस का यूज़ हो रहा है, ये भी हमारा प्रेजेंट इंडेफिनिट का है। और प्रेजेंट इंडेफिनिट की दो हेल्पिंग वर्ब मैंने आपको भी बताई थी, या तो डू है या डज है। अब सब्जेक्ट सिंगुलर होगा तो डज लगेगी और प्लूरल होगा तो डू लगेगी।
तो स्टार्टिंग हम किससे करेंगे इसकी, इससे स्टार्टिंग हम करेंगे डज से। पहले हम लिखेंगे यहाँ पे डज, सिंपली हमने लिखा डज। क्यों लिखा डज? क्योंकि सब्जेक्ट हमारा सिंगुलर है, शी, शी सिंगुलर है, डज। तो यहाँ पे सिंपली हमने राइट करा डज। इसके बाद सब्जेक्ट लिखेंगे शी, डज शी। अब हमें चाहिए वर्ब की फर्स्ट फॉर्म, तो टीचर्स में से इस ई एस को हटाकर हम लिखेंगे इसकी actual form teach, T E A C H, does she teach. अब क्या है ऑब्जेक्ट हमारा इंग्लिश है, तो सिंपली हम यहाँ पे राइट करेंगे इंग्लिश। तो ये मैं राइट करता हूँ English, does she teach English, और लास्ट में क्वेश्चन मार्क ज़रूरी है। अब लगा देंगे डज शी टीच इंग्लिश, क्या वह इंग्लिश पढ़ाती है। ये हमारा इंटरोगेटिव सेंटेंस बन गया। प्रेजेंट इंडेफिनिट का था, इसीलिए हमने इसकी स्टार्टिंग डज से करी। और डज क्यों आया? क्योंकि सब्जेक्ट हमारा सिंगुलर है, इंटरोगेटिव है तो हेल्पिंग वर्ब से स्टार्टिंग होगी, ठीक है। Does she teach English right answer है। चलिए आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर थर्ड की तरफ। शी कॉट द बर्ड, ये भी काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। इस तरह से क्वेश्चन एग्जाम में पूछे गए हैं। जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस होते हैं वही मैं आपको एक्सप्लेन कराता हूँ। इसमें क्या करना है, change टू नेगेटिव, इसको भी निगेटिव बनाना है, यानी कि कहीं ना कहीं हमें नॉट लगाना है। और नॉट कहाँ लगाना होता है? हमेशा हेल्पिंग वर्ब के बाद। बस हेल्पिंग वर्ब को आप पहचान लीजिए और सही जगह पर पुट करके नॉट लगा दीजिए, आपका सेंटेंस निगेटिव बन जाएगा। चलो समझते हैं। शी कॉट द बर्ड. अब बच्चों ये लिखा हुआ है कॉट, बस कॉट का मतलब समझिए और कॉट को पहचानिए कि कॉट क्या है। बच्चों कॉट है कैच की सेकंड फॉर्म, जिसका मतलब होता है पकड़ा। कैच मतलब पकड़ना और कॉट मतलब पकड़ा। तो अब ये जो सेंटेंस में आपको वी टू देखने को मिल रही है कैच की सेकेंड फॉर्म, तो सेंटेंस हमारा पास्ट इंडेफिनिट का हुआ। किसका हुआ? पास्ट इंडेफिनिट का। क्योंकि पूरी english grammar में जो वी टू देखने को मिलेगी वो पास्ट इंडेफिनिट के अफर्मेटिव में मिलेगी। english grammar में वर्ब की सेकंड फॉर्म का यूज पास्ट इंडेफिनिट टेंस में ही होता है और उसके भी अफर्मेटिव में। किसमें? अफर्मेटिव में। इसके अलावा आपको कहीं पर भी वी टू का यूज़ देखने को नहीं मिलेगा। मतलब ये बात तो तय है कि ये सेंटेंस हमारा पास्ट इंडेफिनिट का है। अब पास्ट इंडेफिनिट का है तो एक बात याद रखिए, इसकी जो हेल्पिंग वर्ब होती है वो होती है डिड। क्या होती है? डिड, जिसको ऑल सब्जेक्ट के साथ यूज़ करते हैं। बस इतना याद रखिए, डिड हेल्पिंग वर्ब होती है पास्ट इंडेफिनिट की। अब बनाते हैं हम इसको नेगेटिव। नेगेटिव बनाना है, पहले हमें सब्जेक्ट लिखना है, तो सब्जेक्ट यहाँ पर शी है, तो शी को हम एज इट लिखेंगे शी। अब इसके जस्ट बाद हम हेल्पिंग वर्ब यूज़ करेंगे डिड, शी डिड. अब मैंने आपको क्या कहा था, नेगेटिव बनाने के लिए हेल्पिंग वर्ब के बाद नॉट लगाइए, तो यहाँ पर हम लगाएंगे नॉट, शी डिड नॉट. अब डिड नॉट लगाने के बाद आपको वर्ब चाहिए, तो ये जो कॉट है तो कॉट की एक्चुअल फॉर्म यानी इसकी फर्स्ट फॉर्म हमें लिखना होगी। तो कॉट की फर्स्ट फॉर्म क्या होती है? कैच। तो यहाँ पर हम सिंपली राइट करेंगे C A T C H, she did not catch. इसके बाद हम लिखेंगे द, देन हम राइट कर देंगे बर्ड, तो ये हम बर्ड राइट करके फुल स्टॉप लगा देंगे। She did not catch the bird, ठीक है, उसने पक्षी नहीं पकड़ा। ये इसका राइट आंसर हुआ। निगेटिव हमसे बनवाया जा रहा था तो हमने डिड नॉट का यूज़ करके कैच की फर्स्ट फॉर्म लिख दी, यानी कॉट पहले वी टू था और ये कैच वी वन है। ऑब्जेक्ट को जैसे का तैसा लिख दिया, बन गया negative. She did not catch the bird. चलिए आगे मूव करते हैं क्वेश्चन नंबर फोर की तरफ। He went to school yesterday, change into interrogative. इसको इंटरोगेटिव में चेंज करना है, पहले इसको पहचानिए कौन से टेंस का है। भाई यस्टरडे से भी आप पहचान सकते हैं क्योंकि यस्टरडे जो वर्ड यूज़ हो रहा है ये पास्ट इंडेफिनिट में होता है, और यहाँ पे वेंट गो की सेकंड फॉर्म है। गो की सेकंड फॉर्म क्या होती है, वेंट। तो इससे भी ये चीज़ क्लियर है कि ये सेंटेंस हमारा पास्ट इंडेफिनिट का है, जैसे कि ऊपर वाला था, बस इसी के अकॉर्डिंग हम इसको निगेटिव बनाएंगे, ठीक है। टेंस को नहीं बदलना है आपको, ठीक है, बस इसको निगेटिव में चेंज करना है। सेंटेंस हमारा यही रहेगा, बस ये इसका निगेटिव बन जाएगा, यानी इसका रूप चेंज हो जाएगा, टेंस नहीं बदलाता। He went to school yesterday, तो निगेटिव नहीं इंटरोगेटिव बनाना है, ठीक है, इंटरोगेटिव बनवा रहे हैं हम। तो हेल्पिंग वर्ब हम स्टार्टिंग में अब क्या लिखेंगे, डिड। तो अब हम इसकी स्टार्टिंग करेंगे डिड से, डिड। इसके बाद हम सब्जेक्ट लिखेंगे ही, डिड ही। अब वेंट की फर्स्ट फॉर्म लिखेंगे यहाँ पर गो, क्योंकि यहाँ पे वी वन का ही यूज़ किया जाता है। निगेटिव बनाओ या इंटरोगेटिव बनाओ। Did he go to school है तो स्कूल लिख लीजिए। Did he go to school yesterday, यहाँ पे सिंपली राइट कर लीजिए यस्टरडे, और यहाँ पर भी क्वेश्चन मार्क लगेगा। Did he go to school yesterday, ये हमारा सेंटेंस इंटेरोगेटिव बन गया, ठीक है ना स्टूडेंट्स, समझ में आ रहा है ना आपको डिड क्यों लगाया, क्योंकि सेंटेंस पास्ट का था, इसलिए हम हेल्पिंग वर्ब डिड लगा रहे हैं और इंटेरोगेटिव बनवाया, यहाँ पर नेगेटिव नहीं इंटेरोगेटिव बनवाया जा रहा था। Did he go to school yesterday. चलिए अब इसका लास्ट एग्जाम्पल देखते हैं। ओनली पांच एग्जाम्पल्स मैं आपके लिए लेकर आया हूँ और ये पांच ही के पांच आपके लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, ठीक है। यू डिड इट, अब इसको पहचानिए, निगेटिव बनाना है हमें। अब देखिए डिड जो देखने को मिल रहा है तो यहाँ पर आप इसको हेल्पिंग वर्ब मत समझना, यहाँ पर भी डिड मेन वर्ब है। क्या है, मेन वर्ब। जैसे कि मैंने आपको स्टार्टिंग में बताया था, डू वर्ब की फर्स्ट फॉर्म होती है जिसका मतलब होता है करना, डिड इसकी सेकंड फॉर्म होती है जिसका मतलब होता है किया, और डन किया जा चुका है। तो सेंटेंस हमारा पास्ट इंडेफिनिट का है, नेगेटिव का नहीं है। नेगेटिव होता तो नॉट आता, इंटरोगेटिव तो है ही नहीं, क्वेश्चन मार्क भी नहीं है। तो बस ये जो डिड है यहाँ पर मेन वर्ब का काम कर रही है, जिस तरह से मैंने पहला वाला एग्जाम्पल दिया था डू वाला। अब इसको नेगेटिव बनाना है, कैसे बनेगा देखिए। पहले हम लिखेंगे सब्जेक्ट यू, अब लगाएंगे पहले हम हेल्पिंग वर्ब डिड। अब नेगेटिव बनाना है तो हेल्पिंग वर्ब के बाद हम लगाएंगे not, you did not, you did not. अब इस डिड नॉट के बाद हमें चाहिए मेन वर्ब की फर्स्ट फॉर्म, तो इस डिड की एक्चुअल फॉर्म यानी इसकी फर्स्ट फॉर्म लिखेंगे जो कि हमारी डू होगी, तो ये डिड बन जाएगा do, you did not do, और लास्ट में ऑब्जेक्ट राइट करेंगे it, you did not do it, तुमने ये नहीं किया। अब यहाँ पर भी स्टूडेंट मिस्टेक क्या करते हैं, इस डू को नहीं लिख पाते हैं, क्या बनाते हैं वो, यू डिड नॉट इट, वो मेन वर्ब को नहीं समझ पाते हैं, हेल्पिंग वर्ब और मेन वर्ब में कंफ्यूज होकर ले जाते हैं। जबकि मैं एक एक बात को क्लियर कर रहा हूँ कि यहाँ पे हेल्पिंग वर्ब कौन सी है और मेन वर्ब कौन सी है। ये जो डिड आपने लगाई है ये हमारी हेल्पिंग वर्ब है, और ये जो डू आपने लगाई है यहाँ पे अब ये मेन वर्ब का काम कर रही है। You did not do it, ये इसका राइट आंसर है। ओके स्टूडेंट्स, तो आज मैंने आपको वन से लेकर फिफ्थ तक most important do as directed explain कराए, जिसमें हमने सेंटेंस को नेगेटिव में चेंज करना और इसको इंटरोगेटिव में चेंज करना सीखा है, और इस तरह से क्वेश्चंस एग्जाम में पूछे जाते हैं। पहले भी आपने इन क्वेश्चंस को देखा होगा, और अगर आपने नहीं देखा तो आप परीक्षा अध्ययन या परीक्षा बोध को देख लीजिए, या पिछले दस सालों के पेपर को आप देखिए, तो आपको इस तरह के क्वेश्चंस देखने को मिलेंगे। एक बार नहीं, कई बार इस तरह से क्वेश्चंस पूछे गए हैं, बस आपको इनकी प्रैक्टिस करना है। उसके बाद भी स्टूडेंट्स मिस्टेक कर जाते हैं, और मैंने आपको वो भी बताया कि किस तरह से स्टूडेंट्स से गलतियाँ हो जाती हैं, लेकिन आपको वैसी मिस्टेक्स को रिपीट नहीं करना है। तो आई होप स्टूडेंट्स ये वीडियो आपको पसंद आई होगी और वीडियो आपके लिए बहुत ज़्यादा हेल्पफुल रही होगी। तो इस वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा और अपने फ्रेंड के साथ ज़्यादा शेयर कीजिएगा। और हाँ स्टूडेंट्स, आप वीडियो को देखते हैं लेकिन चैनल को सब्सक्राइब नहीं करते हैं। अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं करा है तो जल्दी से आप चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ में बेल आइकन को प्रेस कर दीजिएगा। ऐसा इसलिए कह रहा हूँ क्योंकि जब भी नई वीडियो को अपलोड किया जाएगा तो उसका नोटिफिकेशन आपको टाइम पर मिलता रहेगा। सिर्फ एक ही वीडियो को देखने से काम नहीं चलेगा, क्योंकि इस तरह की और भी वीडियोस आपके लिए हम एग्जाम तक लाते रहेंगे। Do as directed fill-ups english grammar की हंड्रेड परसेंट प्रिपरेशन इस चैनल पर कराई जाएगी। बस आप अपनी क्लास कमेंट्स बॉक्स में जाकर लिख दीजिए कि आप किस क्लास के स्टूडेंट्स हैं। ठीक है स्टूडेंट, तो वीडियो को लाइक करना, शेयर करना बिल्कुल नहीं भूलेगा और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। Thanks for watching.